सलमान खान ने अब मुनावर का पर्दाफाश कर दिया है। मुनावर यहाँ पर अभिषेक का सिर्फ नाम का दोस्त बनने की कोशिश करता है, लेकिन बात की जाए तो यहाँ पर वो MunawariAbhishek के साथ दोस्ती नहीं निभाता। यही बात जो है अब सलमान खान कहते हुए नजर आए हैं। सलमान ने साफ-साफ मुनावर पर सवाल उठाए। सलमान ने कहा, यूं तो मैं बहुत लोगों से, सभी से नाराज़ हूँ, लेकिन यहाँ पर मुनावर से तो मैंने उम्मीद की थी कि वो दोस्ती निभाएगा। सलमान ने कहा कि क्या तुम अभिषेक को अपने लिए थ्रेट समझते हो और इसीलिए तुमने अभिषेक के इन सारी चीज़ों के बावजूद उसे कुछ भी नहीं कहा। तुम चुप बैठे रहे, सब कुछ देखते रहे, लेकिन तुमने कोई भी कदम नहीं उठाया। क्या ये माना जाए कि तुम जो है वो अब अभिषेक को अपने लिए खतरा मानने लगे हो? यहाँ पर मुनावर ने कहा कि ये बात मुझे रियलाइज़ हुई थी और मैंने अभिषेक से भी कही कि काश मैं तुम्हारे बीच में आ गया होता। जिसमें सलमान ने कहा कि तुम तो गेमर हो, तुम तो माइंड से खेलते हो, तुम्हें ये तो बात उसी समय समझ में आ रही थी कि तुम चाहते तो रोक सकते थे, पर तुमने नहीं किया। एक बात साफ है, क्योंकि तुम चाहते ही नहीं थे कि तुम इस लड़ाई में पड़ो और तुम दिल से ऐसा चाह रहे थे कि अभिषेक निकल जाए। तो यहाँ हम आपको बता दें कि अब जिस तरीके से चीज़ें सामने आई हैं उससे एक बात तो साफ है कि अब यहाँ सलमान खान बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं मुनावर से भी, और उनको ये लगता है कि मुनावर चाहता तो वो जो है साथ दे सकता था। आपको क्या लगता है इस बारे में कि क्या वाकई में अगर मुनावर चाहता तो साथ दे सकता था? क्या आपको लगता है कि मुनावर के साथ जो है अब सलमान ने जो सवाल उठाए हैं वो सही किए? मुनावर जो है वो जिस तरीके से चीज़ें कर रहा है, क्या आपको लगता है कि वो अभिषेक को खतरा समझने लगा है और इसीलिए उसने चाहकर भी साथ नहीं दिया? आप क्या कहेंगे इस पर? कमेंट में अपनी राय लिखकर ज़रूर बताएं, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।